क्या आप अपने Samsung के किसी भी phone में app का internet बंद करना चाहते हैं किसी भी application का internet बंद करना चाहते हैं तो यह कैसे करे आये जाते हैं सबसे पहले उपर से notification पैनल को नीचे लाएं और mobile data पे long press करें देर तक दबाएं अब allowed network for apps पे क्लिक करें नीचे स्क्रोल करके WhatsApp की application को ढूण लें यह रहा WhatsApp इस पे क्लिक करें यह यहां पर mobile data और Wi-Fi इस पे सेट है तो आपको इसे Wi-Fi only पे सेट कर देना है आपने Wi-Fi only पे सेट किया अब देखिए आप WhatsApp पे जाएंगे तो यहां पर आपको लिख्या जाएगा कि आपका internet बंद हो चुका है अब यहां पर हम message करेंगे तो देखिए message जाही नहीं रहा है देख सकते हैं लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना है यहां पर देखिए मेरा mobile data on है ठीक है लेकिन मैं यहां पर अगर Wi-Fi आउन कर दूँगा देखिए Wi-Fi जैसे मैं आउन किया तो यहां पर यह message धड़ादर ध़ादर चले जाएंगे देखिए Wi-Fi उपर connect हो गया है और यह message सारे message चले गया है तो आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी यह setting करें तो Wi-Fi ना यूज करें mobile data से internet यूज करें तो यहां पर कोई भी message नहीं जाएगा अगर आप mobile data से message किसी को भी भेजेगे तो ठीक है